well so we are starting with parts of a plant plants के हिस्से now see like trees shrubs and herbs are plants right पेर चारियां और हर्ब्स जो है वो प्लांट्स हैं प्लांट्स की टाइप से हैं कि नहीं like our body हमारे body की तरह plants also have different parts plants के भी different parts होते हैं हमारे body में different parts है ना eyes हैं nose है ears है tongue है right फिर हमारे body के अंदर digestion के लिए भी है ना parts है तो वैसे ही जो है plants also have different parts Plants के भी different parts होते हैं Different हिस्से होते है The parts of the plant are roots, stem, flowers, birds, fruits and leaves The parts of the plant are Podhe के हिस्से जो है Roots, stems, flowers, birds, fruits and leaves जर, तना, फूल, कलिया, फल, पत्ते इस सारे क्या हैं Parts of plants है और यहां तो आपको लोगों के लिए बहुत मज़दार काम है न Plant की पूरी की पूरी drawing बनानी है आपको और आपको जो है ऐसी ही drawing बना के फिर उनके नाम भी लिखने है अब लेको जमीन के नीचे वाला जो हिस्सा है यह क्या है यह है Roots, राइट और Roots अकाम पता है क्या है Roots जो है वो plants को पानी देता है जमीन से खीच के जमीन में छुपे हुए गुले हुए जो minerals होते है minerals देता है और यह water और mineral का huge plant जो है वो खाना बनाने में करता है यह stem हो गया जो कि पौधे को support देता है खरा रखता है साथी साथ इस stem से होते हुए ही तो वो पानी जो है और mineral जो है वो plant के सारे green हिस्से में पहुंचता है ठीक है फिर यह जो green हिस्से होते है यह sunlight वगएरा की help से क्या करते है पता है plant के लिए खाना बनाते है फिर जो खाना बनता है plant का leaf वगएरा में उसके बाद plant से क्या निकलता है bird, कलिया वही कली जो फिर क्या बनता है फूल और उस फूल में क्या लगते हैं फल फूरूट अफोर्स इन फूरूट से आपको फिर मिलेंगे सीड तो इस तरह से पार्ट्स ऑफ प्लांट्स होगे तो अब हम क्या करेंगे कि अब अभी आज का आपका काम सिंपल रहेगा कि आप जो है बस ये जो पार्ट है डाट्रीज़ शर्प्स अंड हर्ब्स आर प्लांट्स अब बाडी प्लांट्स अलसो है डिफरेंट पार्ट्स दस पार्ट्स यह न मिलेंगे तो वैल इतना आप लिखेगा और इसके बाद जो है आप एक जो है ये ड्रॉइंग बनाईएगा प्रोपर ग्रीन कलर से कलर करके रेड जो भी कलर आपको कॉम्बिनेशन अच्छा लगे अफकोर्स स्टेम और लीवस जो है वो ग्रीन में रहे तो बहतर है यो ग्रीन ही होना चाहिए ठीक है बाकि फ्रूट्स और फ्लावर्स अब जिस कलर का यूज कर लो अब जो है प्रोपर एक ड्रॉइंग बनाऊगे प्लैंट की और उसके सारे पार्ट्स का नाम भी लिखोगे रूट्स स्टेम वगेड़ा वगेड़ा ठीक है तो वैल यह आज आज आजा आप अब काम रहा अगले क्लास में हम लोग जो है फिर अलग अलग टाइप के लीव के बारे में पढ़ेंगे फ्लावर्स के बारे में पढ़ेंगे और फ्रूट्स के बारे में पढ़ेंगे वेल दन मिलते हैं फिर अगले क्लास में तर बाब बाई